दोस्तों Android 12 इसके बारे में ऑलरेडी मैंने I think एक वीडियो बनाया था जो Android 12 काफ़ी जल्द अपडेट होने वाला है। बट गाइस इंतजार करते करते तो फाइनली Android 12 अगर आप इस्तेमाल करना चाहते हो तो अभी मैं इसी वीडियो पर Android 12 के बारे में बात करने वाला हूँ। Android 12 का अपडेट किस तरह लेना है, अपडेट करने का प्रोसेस क्या क्या होता है, उसमें क्या क्या फीचर आपको मिलेगा, ये बेसिकली इंपॉर्टेंट होता है। लेकिन गाइस वीडियो चालू करने से पहले एक बात क्लियर कर देता हूँ, अगर आपका वीवो का डिवाइस है तो ही आप वीडियो को पूरा देख सकते हो, मोर देन आप वीडियो को स्किप कर सकते हो। हाँ, लेकिन गाइस और एक बात, आप वीडियो को स्किप करने से पहले आप कमेंट बॉक्स पर कमेंट डेफिनेटली करना, आपका कौन सा डिवाइस है, कि आपको 12 अपडेट आया या नहीं आया, ये कमेंट करके जरूर से जाना। तो दोस्तों जैसे कि Android 12 के बारे में बात किया जाए, ऐसे तो पिछला कहीं एक वीडियो पर मैंने iOS के बारे में बात किया था जो iOS 14 के बारे में, लेकिन गाइस मैं बात करने वाला हूँ Android 12 के बारे में, क्योंकि भाई Android 11 तो यूज कर लिया, Android 12 update आएगा आएगा इधर करते करते फाइनली वो टाइम आ गया। तो आपको पता होगा Android 12 जो है वीवो का कोई X series हो गया, Y series हो गया, तो उसमें 2021 में अपडेट आ गया था Android 12। But X series Y series में काफी ऐसे भी स्मार्टफोन था वीवो का जिसमें अपडेट नहीं आया था, तो फाइनली वो सारा घड़ी खत्म हो गया। अभी Android 12 को आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो उसके लिए मैं पहले मेरा स्मार्टफोन ले लेता हूँ, उसका बाद मैं प्रोसेस आप लोगों को दिखा देता हूँ भाई Android 12 का अंदर में क्या क्या चेंजेस होने वाला, अगर आपका डिवाइस पर अपडेट नहीं आया तो किस तरह अपडेट करना है, क्या क्या प्रोसेस होता है। दोस्तों जैसे कि स्मार्टफोन आ गया हाथ में, अभी स्क्रीन रिकॉर्डिंग में एनेबल कर दिया, मेरा वीवो का Y series पर आता है, तो इस तरह अपडेट को लाना है, कैसे अपडेट करना है वो भी मैं बताने वाला हूँ। तो मैं सेटिंग्स पर जाता हूँ, जाने के बाद मैं क्या करता हूँ, डायरेक्ट क्या करता हूँ, मेरा जो सिस्टम अभी रन कर रहा है Android 11 पर, तो मैं दिखाई देता हूँ आप लोगों को लाइव प्रैक्टिकली जो मेरा Android 11 पर अभी रन कर रहा है। तो आप देख सकते हो वीवो का जो डिवाइस है उसमें फनटच OS Android 11 पर रन कर रहा है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, डायरेक्ट सेटिंग्स पर जाने के बाद सिस्टम अपडेट पर क्लिक जैसे ही करता हूँ, आप देख सकते हो Android 12 आ गया। तो अभी Android 12 के अंदर में क्या क्या नए फीचर को इंप्रूव किया जाएगा, क्या नए फीचर को ऐड किया जाएगा। तो दोस्तों जैसे कि Android 12 का अंदर में काफी सारा चेंजेस किया जाएगा, जैसे कि एग्जाम्पल लिया जाए नोनो म्यूजिक प्लेयर ऐड किया जाएगा, उसके बाद नोट पर कुछ ऐसे चेंजेस भी किया जाएगा, प्राइवेसी पॉलिसी में कुछ नए फीचर को ऐड किया जाएगा, उसके बाद विजेट काफी सारा नए नए देखने को मिल जाएगा, और भी तरह तरह की आपको फीचर Android 12 का अंदर में मिलेगा। उसके बाद Android 12 update का जो फाइल होता है उसका साइज का बात किया जाए, मेरा जो फाइल का साइज आया 3.5 GB का आसपास। ऐसा नहीं है जो आपका वीवो का डिवाइस अगर है तो आपको भी 3.5 GB 3.5 GB का आसपास में आपका फाइल होगा, ऐसा कोई कॉन्फर्म नहीं होता है, आपका स्मार्टफोन का ऊपर डिपेंड करता है। हर एक स्मार्टफोन में अलग अलग तरीके से फाइल का साइज जो है होता है। आपको क्या करना है, फटक से इसको डाउनलोड करना है। तो मैं क्या करता हूँ, डाउनलोड पर प्रेस कर देता हूँ। तो डाउनलोड होने में काफी टाइम लग जाएगा क्योंकि फाइल का साइज जो है वो भी काफी बड़ा है। तो मैं वीडियो को पॉज कर देता हूँ, उसका बाद का प्रोसेस मैं दिखा देता हूँ फटाक से। अभी हो गया डाउनलोड मेरा कंप्लीट, अब देख सकते हो फटाक से मेरा डाउनलोड भी हो गया। तो डाउनलोड होने के बाद मैं क्या करता हूँ, सिंपल इसमें कुछ ऑप्शन भी आ गया है वीवो का तरफ से टर्म ऑफ सर्विस का, तो मुझे ये सारा सर्विस जो है एक्सेप्ट करना है। तो मैं एक एक करके कर सकता हूँ, नहीं तो मैं डायरेक्ट सारा को एक साथ मैं एक्सेप्ट कर सकता हूँ। तो करने के बाद मैं जैसे ही कन्फर्म करता हूँ, करने के बाद मेरा जो स्मार्टफोन है अभी कुछ लोडेड ले रहा है, उसका बाद रिबूट होगा। क्यों जैसे हर बार होता है, हर एक स्मार्टफोन जैसे ही आप अपडेट करो उसके बाद स्मार्टफोन जो है रिबूट होगा ही होगा। तो मेरा स्मार्टफोन को मैं रिबूट भी होने देते हैं, वीडियो को पॉज कर लेते हैं। तो दोस्तों जैसे कि मेरा रिबूट हो गया कंप्लीट, अभी मैं क्या करता हूँ, इसका लास्ट जो प्रोसेस होता है, अभी मैं फिर से सेटिंग्स में जाता हूँ। उसके बाद मैं सेटिंग्स में जाने के बाद आप लोगों को दिखा देता हूँ जो मेरा अभी का सिस्टम है, अभी का Android 12 पर रन कर रहा है मेरा वीवो का भी सीरीज में। तो अभी गाइस मैं तो सारा कुछ आप लोगों को बता दिया भाई Android 12 को किस तरह डाउनलोड करना है, डाउनलोड करने का प्रोसेस किस तरह होता है, क्या क्या स्टेप होता है, किस तरह आप Android 12 को अपडेट कर सकते हो। लेकिन गाइस बात यही तो खत्म नहीं होता है भाई। आपका अगर वीवो का डिवाइस है तो आपका वीवो का डिवाइस पर, वीवो का कौन कौन सी डिवाइस पर 12 अपडेट देखने को मिल रहा है, अगर कोई डिवाइस पर अपडेट नहीं आया तो उसमें अपडेट को कैसे लाना है, किस तरह अपडेट करना है 12, क्योंकि सभी Android 12 को इस्तेमाल करना चाहता है। तो उसके लिए गाइस मैं कुछ लिस्ट भी आप लोगों को स्क्रीन पर दिखा दूंगा, आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हो। मोर देन वीवो का जो एक सीरीज होता है, Y series, V series, S series, सभी में जो Android 12 रोल आउट कर दिया गया है, तो आप चेक कर सकते हो। मोर देन आप वीडियो को पॉज करके भी स्क्रीन पर आप लोगों को शो कर रहा है, आप लिस्ट देख सकते हो। तो ये सारा कुछ करके आप अपना वीवो का डिवाइस पर Android 12 को अपडेट कर सकते हो। तो अभी गाइस लास्ट में एक बात बोलना चाहता हूँ, Android 12 के अंदर में आप अपना स्मार्टफोन का परफॉर्मेंस को कैसे इंक्रीज कर सकते हो तो कमेंट करना, नेक्स्ट वीडियो में इसी का ऊपर बनाऊंगा भाई Android 12 के अंदर में क्या क्या नए फीचर इंप्रूव किया गया है, इस फीचर के थ्रू आप अपना फोन का परफॉर्मेंस को कैसे इंप्रूव कर सकते हो।